नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो जैसा कि आप सभी लोगों को ये पता है कि अगले महीने से रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा आपकी शुरू होने वाली है और अगर हम लोग रेलवे ग्रुप डी की बात करते हैं तो उसमें आपके साइंस के प्रश्नों का सबसे महत्वपूर्ण रोल होता है। तो इसीलिए आज की इस क्लास से हम लोग 2018 में जो आपके साइंस सेक्शन से सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे गए थे उन सारे टॉपिक को हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे। और उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम उत्तल और अवतल लेंस के द्वारा किस प्रकार से इमेज का निर्माण किया जाता है उसको हम लोग एनिमेशन के माध्यम से यहाँ पर समझेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो के लास्ट में अपना फीडबैक आप लोग ज़रूर दीजिएगा कि यह वीडियो आपको कैसी लगी और आने वाले समय में आप और किस प्रकार का वीडियो चाहते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम करते हैं शुरुआत। तो देखिए, सबसे पहले थोड़ा सा बेसिक जान लेते हैं लेंस के बारे में। तो लेंस की अगर आपसे डेफिनेशन की बात की जाए तो दो वक्र पृष्ठ या फिर एक समतल पृष्ठ और एक वक्र पृष्ठ, इससे घिरा हुआ जो हमारा पारदर्शी माध्यम है उसी को हम लोग कहते हैं लेंस। फॉर एग्जाम्पल ये देखिए, ये आपके पास में दो वक्र पृष्ठ हैं, ये जो आपका ये रीजन है इसी को हम लोग वक्र पृष्ठ कहते हैं। और लेंस की खास बात ये होती है कि अगर आप लोग लाइट इसमें भेजते हैं तो ये लाइट आपके रिफ्लेक्ट होकर के दूसरे साइड में देखने को मिलेगी। इसी प्रकार से ये सामने देखिए, ये भी हमारा एक लेंस है। तो इसका जो एक पृष्ठ है वो आपका कर्व है और दूसरा जो आपका पृष्ठ है वो प्लेन है। तो ये भी हमारा एक प्रकार का लेंस ही होता है और ये आपके लेंस की डेफिनेशन है। अब अगर हम लोग लेंस की बात करते हैं तो मुख्य रूप से लेंस को हम लोग दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। कौन-कौन सी कैटेगरी? तो पहली कैटेगरी हमारी कॉन्वेक्स लेंस की होती है और दूसरी कैटेगरी की बात करें तो दूसरी कैटेगरी हमारी होती है concave lens की। ध्यान रखिएगा, कॉन्वेक्स लेंस को हम लोग उत्तल लेंस कहते हैं और concave lens की बात करें तो इसे हम लोग कहते हैं अवतल लेंस और लेंस की हिंदी भी होती है लेंसी। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का हमारा कॉन्वेक्स लेंस होता है। ग्रुप डी में कई बार आपकी डेफिनेशन भी पूछी गई थी, तो ध्यान रखिएगा, एक ऐसा लेंस जो कि दोनों किनारों पर चपटा होता है कुछ इस प्रकार से और बीच में ये हमारा उभरा हुआ होता है, ऐसे लेंस को हम लोग कहते हैं उत्तल लेंस। इसी प्रकार से अगर आपसे पूछा जाए अवतल लेंस क्या है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक हमारा ऐसा लेंस जो कि दोनों किनारों पर उभरा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और आपका ये बीच में होता है चपटा, तो ऐसे लेंस को हम लोग अवतल लेंस के नाम से जानते हैं। तो ये आपके बेसिक हैं अवतल और उत्तल लेंस के बारे में, कम से कम इन्हें तो आपको ध्यान रखना है।
अब देखिए, एक प्रश्न और आपकी परीक्षाओं में पूछा जाता है कि कौन सा लेंस हमारा अभिसारी होता है और कौन सा आपका अपसारी लेंस होता है। तो जब हम लोग उत्तल लेंस की बात करते हैं तो उत्तल लेंस पे जब भी आपकी कोई लाइट इस प्रकार से आकर के गिरती है तो ये लाइट आपके रिफ्रैक्शन के बाद में जहाँ पर कन्वर्ज होती है उसी को हम लोग कहते हैं फोकस। क्या कहते हैं? इसे हम लोग फोकस कहते हैं। और आप देख रहे होंगे कि जो हमारा प्रकाश है वो प्रकाश किसी एक पॉइंट पर कन्वर्ज हो रहा है और कन्वर्ज का मतलब ही होता है कि ये हमारा एक अभिसारी लेंस है। इसी प्रकार से अगर हम लोग अवतल लेंस की बात करते हैं तो इसमें जो भी आपकी प्रकाश की किरणें जाती हैं वो आपके रिफ्रैक्शन के बाद में डाइवर्ज करती हैं। क्या करती हैं? डाइवर्ज करती हैं और इसीलिए इसे हम लोग अपसारी लेंस के नाम से जानते हैं। तो ये दोनों चीज़ें ज़रूर ध्यान रखिएगा कि कौन से लेंस हमारे किस प्रकार के होते हैं और किसे हम लोग अभिसारी और किसे हम लोग अपसारी लेंस के नाम से जानते हैं। अब हम लोग कुछ और महत्वपूर्ण चीज़ें आइए जान लेते हैं। देखिए, लेंस में कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए अगर आप इनके माध्यम से किसी भी इमेज का फॉर्मेशन करना चाहते हैं। तो देखिए, ये हमारा लेंस हो गया, इसके बीच में जो स्थान है इसे हम लोग ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं और ऑप्टिकल सेंटर को हम लोग कहते हैं हिंदी में प्रकाशिक केंद्र। उसके बाद में यहाँ पर आपको F1 देखने को मिल रहा होगा, इस साइड में आपको F2 देखने को मिल रहा होगा। तो ध्यान रखिएगा, जो हमारे F1 और F2 हैं ये हमारे मुख्य फोकस होते हैं। उसी प्रकार से जो 2F1 और 2F2 है ये भी हमारे लेंस के होते हैं फोकस। तो इनके बारे में आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अच्छा, एक महत्वपूर्ण चीज़ मैं आपको और बता दूं कि ऑप्टिकल सेंटर से जो आपके F1 की दूरी होती है सेम वही दूरी आपकी F1 से होती है 2F1 की। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम मान लेते हैं कि O से F1 की दूरी 2 सेंटीमीटर है तो F1 से 2F1 की जो दूरी है वो भी आपकी होगी 2 सेंटीमीटर। तो कई बार यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा कि ऑप्टिकल सेंटर से जो हमारा प्रिंसिपल फोकाई है उसकी दूरी उस प्रिंसिपल फोकाई से दूसरे फोकाई की दूरी के बराबर होती है। इसी प्रकार से अगर आप लोग O से F2 की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर अगर दूरी 2 सेंटीमीटर है तो F2 से 2F2 की दूरी भी 2 सेंटीमीटर ही होनी चाहिए। तो ये अगर आप लोग अच्छे से मेजर करके रखेंगे तो आपकी जो इमेज है वो आपकी बिल्कुल असली वाली बनेगी। तो चलिए अब हम लोग थोड़ा सा समझते हैं कि उत्तल लेंस के द्वारा इमेज का निर्माण किस प्रकार से किया जाता है। लेकिन उससे पहले लेंस के निर्माण के लिए जो हमारे नियम हैं उन नियम के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो पहले बात करते हैं रूल 1 की। देखिए, ये हमारा लेंस हो गया, ये आपका मुख्य अक्ष है जिसे आप लोग प्रिंसिपल अक्ष भी कहते हैं या प्रिंसिपल एक्सिस भी कहते हैं। तो मान लेते हैं कोई हमारी प्रकाश की किरण है जो इस प्रकार से मुख्य अक्ष के पैरेलल जाती है। ध्यान रखिएगा, कोई हमारी प्रकाश की किरण है जो कि आपके मुख्य अक्ष के पैरेलल जाती है। तो रिफ्रैक्शन के बाद में ये जो हमारी किरण है वो आपके F2 से होकर के जाएगी। जरूर ध्यान रखिएगा कि अगर कोई किरण किसी लेंस पर मुख्य अक्ष के पैरेलल आपतित होती है यानी कि इंसिडेंट होती है तो उसके बाद में ये जो है वो रिफ्रैक्शन के बाद में F2 से होकर के जाएगी। तो ये हमारा रूल वन है। दूसरा रूल ये कहता है कि अगर कोई प्रकाश की किरण हमारे लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से होकर के जाती है तो ये आपके ऑप्टिकल सेंटर से सीधी निकल जाएगी। क्या होगा, ये जो हमारी किरण है वो आपके ऑप्टिकल सेंटर से सीधी निकल जाती है। और रूल हमारा जो तीन है वो आपका ये कहता है कि अगर कोई भी हमारे प्रकाश की किरण किसी भी लेंस के प्रिंसिपल फोकाई से होकर के जाती है तो रिफ्रैक्शन के बाद में ये आपके मुख्य अक्ष के पैरेलल जाएगी। तो जो हमने पहला नियम पढ़ा था कि अगर कोई किरण मुख्य अक्ष के पैरेलल आती है तो ये आपके फोकाई पर कन्वर्ज करेगी। इसी का सेम अपोजिट है कि अगर कोई हमारी जो किरण है वो F1 से जाएगी तो रिफ्रैक्शन के बाद में ये जो आपकी किरण है वो मुख्य अक्ष के पैरेलल आगे बढ़ेगी। तो ये हमारे तीन रूल हैं। अगर आपको ये तीन रूल अच्छे से पता हैं तो आप किसी भी कंडीशन के लिए इमेज का निर्माण कर सकते हैं। कैसे करेंगे वो आइए अब हम लोग एक एक करके समझते हैं। तो आइए पहली कंडीशन की हम लोग करते हैं चर्चा। कंडीशन ये है कि हमारी जो वस्तु है वो आपके टू एफ वन से परे है, यानी कि ये आपके टू एफ वन से दूर है। तो वस्तु आपकी है यहाँ पर, ये मान लेते हैं हमारे लल्लू लाल हैं जो कि लेंस का जो टू एफ वन है इससे दूर कहीं पर खड़े हुए हैं। अब मान लीजिए आपको बताना है कि लल्लू लाल जो हमारे हैं इनकी इमेज कहाँ पर बनेगी। तो इसके लिए आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग पहले रूल का यूज करेंगे। तो एक किरण जो है वो इनके सिर से हम लोग लेकर के जाएंगे और ये जो किरण है ये आपके रिफ्रैक्शन के बाद में एफ टू से आगे बढ़ेगी। दूसरा जो हमने रूल पढ़ा था इसमें ये कहा गया था कि अगर कोई हमारी किरण ऑप्टिकल सेंटर से होकर के जाती है तो ये आपकी सीधी निकल जाएगी। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो हमारे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गई है ये आपके रिफ्रैक्शन के बाद F2 से गई, ऑप्टिकल सेंटर से होकर के जाने वाली जो हमारी रे है वो आपकी निकल गई है सीधी। अब जहां पर ये किरणें आपकी इंटरसेक्ट करती हैं वहीं पर इमेज का निर्माण होगा। तो कुछ इस प्रकार से जो हमारे लल्लू लाल साहब यहाँ पर खड़े हुए थे उनकी इमेज आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। अब इमेज ये कैसा है आप लोग बहुत ही आसानी से बता सकते हैं। देखिए जो इमेज है वो हमारी रियल लाइनों के इंटरसेक्शन से बनी है, यानी कि इमेज हमारी है रियल।
दूसरा, आप लोग ये भी देख रहे होंगे कि जो हमारे लल्लू लाल साहब यहाँ पर खड़े हैं उनकी इमेज जो है वो कुछ छोटी दिखाई दे रही है, यानी कि जो इमेज है वो आपकी वस्तु से बनेगी छोटी। उसके बाद में आप देखे होंगे कि आपके जो लल्लू लाल हैं वो यहाँ पर सीधे खड़े हैं, लेकिन यहाँ पर ये उल्टा लटके हुए हैं। इसका सिंपल सा मतलब ये हुआ कि जो आपकी इमेज है वो हमारी वस्तु से छोटी बनी है। इसके अलावा जो इमेज है वो आपके F2 से 2F2 के बीच में बनी है। तो यही सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर लिख भी दी हैं कि जो इमेज है वो रियल बनेगी, डिमिनिश्ड यानी कि छोटी बनेगी, और ये होगी इन्वर्टेड यानी कि उल्टा। तो ये हमारी हो गई पहली कंडीशन। अब लल्लू लाल को हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं और इनको लेकर के आते हैं 2F1 पर। अभी तक ये यहाँ पर थे, अब थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे और इनको लेकर के आएंगे 2F1 पर। फिर हम लोग पहला रूल यूज करेंगे। तो हमारी किरण जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जा रही है, ये आपकी रिफ्रैक्शन के बाद में F2 से होकर के गुजरेगी। फिर हम लोग दूसरा रूल यहाँ पर यूज करेंगे कि ऑप्टिकल सेंटर से जाने वाली जो हमारी इमेज है वो इस प्रकार से इंटरसेक्शन के, अ, रिफ्रैक्शन के बाद में आगे बढ़ेगी। फिर आपकी ये दो जोनों, ये दो जोन दोनों किरणें हमारी कट कर रही हैं, इंटरसेक्ट कर रही हैं, वहाँ पर आपकी बनेगी इमेज। तो एक बार फिर आप लोग देख सकते हैं कि अगर कोई भी व्यक्ति या कोई भी वस्तु आपके 2F1 पर रखी गई है तो इसकी जो इमेज है वो एग्जैक्टली आपके 2F2 के ऊपर बनेगी। तो ये तो काफ़ी आसान हो गया। और आप लोग ये भी देख रहे होंगे कि जो हमारी इमेज बनी है वो ठीक उसी साइज़ की है जिस साइज़ का आपका ये लल्लू लाल है, यानी कि अगर ये 5 सेंटीमीटर का है तो इसकी इमेज भी बनेगी 5 सेंटीमीटर की। तो क्या आप लोग कहेंगे कि जो हमारी री-, अ, इमेज है वो रियल है, जो आपकी वस्तु है उसी के साइज़ की है, इन्वर्टेड है यानी कि उल्टी है, और ये आपकी 2F2 के ऊपर बन रही है। तो ये बहुत ही सिंपल सा केस था। अब लल्लू लाल को हम लोग क्या करेंगे कि इनको थोड़ा सा और आगे बढ़ाएंगे। अब ये कहाँ आ गए, पहले यहाँ पर थे, उसके बाद में 2F1 के ऊपर आए। अब इनको हम लोग थोड़ा सा और आगे लाएंगे और अब ये जो हमारे लल्लू लाल साहब हैं ये 2F1 और F1 के बीच में आकर के खड़े होंगे। आइए फिर हम लोग यूज करते हैं रूल नंबर 1। तो आपकी जो किरण है प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल रिफ्रैक्शन के बाद में F2 से होकर के जाएगी। दूसरी जो हमारी किरण है ये आपके ऑप्टिकल सेंटर से जाएगी और रिफ्रैक्शन के बाद में ये सीधी निकलेगी। अब देख सकते हैं कहाँ पर ये दोनों कट कर रही हैं, तो हमारी इमेज यहीं पर बनेगी। और आप लोग देख रहे होंगे कि अब जो हमारी इमेज बन रही है वो लल्लू लाल की तुलना में काफ़ी बड़ी है, लेकिन इमेज फिर भी आपकी उल्टी है और इमेज हमारी रियल लाइनों के इंटरसेक्शन से बनी है। तो ये तो बहुत ही सिंपल सा केस हो गया, यानी कि आप कह सकते हैं कि जो हमारी इमेज है वो टू एफ टू से दूर बनी है, इमेज जो हमारी है वो उल्टी है, रियल है और ये इमेज आपकी यहाँ पर वस्तु से बड़ी है। तो यही चीज़ें मैंने यहाँ पर लिख भी दी हैं कि इमेज आपकी वास्तविक है, उल्टी है, वस्तु से बड़ी है और टू एफ टू से दूर ये इमेज आपकी बनी है। अब आते हैं चौथी कंडीशन पर। देखिए सबसे पहले लल्लू लाल यहाँ पर थे, उसके बाद में ये आते हैं टू एफ वन पर, उसके बाद में ये आते हैं टू एफ वन और एफ वन के बीच में। अब ये जो हमारे लल्लू लाल साहब हैं ये पहुंच जाएंगे सीधे एफ वन के ऊपर। कहाँ पर? ये सीधे आ गए एफ वन पर। अब देखते हैं क्या सिनेरियो बनता है। तो पहले में, अ, मतलब पहले रूल का ही हम लोग यूज करेंगे। तो यहाँ से जो हमारी किरण प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाएगी, एक बार फिर ये रिफ्रैक्शन के बाद में एफ टू से होकर के आगे बढ़ेगी। फिर हमारी जो दूसरी किरण है वो आपके ऑप्टिकल सेंटर से होकर के जा रही है। और यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग केस आपको देखने को मिल रहा होगा। आप देख सकते हैं कि अगर कोई व्यक्ति एफ वन के ऊपर आ गया है, कहाँ पर? एफ वन के ऊपर, तो इसकी जो इमेज है वो कहीं अनंत पर जा कर के बन रही है। क्योंकि अगर आप लोग पहले केस को देखेंगे, यानी कि ये जो हमारी पहली रे है ये आपकी एफ टू से गुजर रही है, दूसरी जो हमारी रे है ये ऑप्टिकल सेंटर से सीधे जा रही है, और आप देख रहे होंगे कि ये दोनों जो हमारी किरणें हैं ये हो गई हैं पैरेलल। और पैरेलल होने का सिंपल सा मतलब है कि ये आपकी कहीं पर मिलेंगे नहीं। इसका सिंपल सा मतलब है कि जो हमारी इमेज है वो कहीं अनंत पर जा कर के बन रही है। और देख सकते हैं कि ये आपके वस्तु से काफ़ी ज़्यादा बड़ी बनेगी। और आप ये भी देख सकते हैं कि यहाँ पर भी जो हमारी इमेज है वो आपकी बनेगी उल्टी। तो सीधे सीधे आप लोग यहाँ पर कह सकते हैं कि जो हमारी इमेज है वो रियल होगी, इन्फिनिटी के ऊपर बनेगी, यानी कि अनंत पर कहीं बनेगी, और ये आपकी होगी उल्टी। तो ये तो सिंपल सा केस था, ये भी आप लोग आसानी से याद रख सकते हैं। फिर बात करते हैं हम लोग केस नंबर अगले की, यानी कि जब हमारे ये लल्लू लाल महोदय एफ वन और ओ के बीच में आकर के खड़े होंगे। कहाँ पर? एफ वन और ओ के बीच में आकर के खड़े होंगे। तो देख सकते हैं जो हमारी रे ऑफ लाइट है जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, ये आपके रिफ्रैक्शन के बाद में एफ टू से होकर के जाएगी। उसके बाद में अगली जो हमारे किरण ऑप्टिकल सेंटर से होकर के जा रही है ये आपकी निकल जाएगी सीधी। अब यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि रिफ्रैक्शन के बाद में ये जो हमारी दोनों किरणें हैं ये फैल रही हैं, यानी कि अनंत पर जाकर के ये कहीं पर बराबर नहीं होंगी। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग पीछे की ओर बढ़ा देंगे। जैसे देखिए अगर हमारे रिफ्रैक्शन के बाद में यहाँ पर जा रही है तो यहाँ कहीं अगर हम लोग आंख रखेंगे तो आपको ऐसा प्रतीत होगा कि ये किरणें यहाँ कहीं से आ रही हैं, और इसका सिंपल सा मतलब है कि जो हमारी इमेज है वो आपकी यहाँ पर बनेगी। तो ये तो बहुत ही शानदार वाला केस हो गया। आप देख सकते हैं कि जो हमारा व्यक्ति था, जो कि अभी तक हमारे सारे रियल इमेज को बना रहा था, जैसे ही यह व्यक्ति F1 से O के बीच में आता है, अब जो हमारी इमेज बनी है, पहली बार ऐसा हुआ है उत्तल लेंस में कि ये जो हमारी इमेज है वो बनी है वर्चुअल। वर्चुअल क्यों बनी है? क्योंकि ये आपके रियल लाइन के इंटरसेक्शन से नहीं बनी है। ध्यान रखिएगा, जब आपकी कोई भी इमेज रियल लाइन के इंटरसेक्शन से बनती है तो वो हमारी रियल होती है, लेकिन ये आपकी हो जाएगी वर्चुअल। इमेज की प्रॉपर्टी क्या होगी? देखिए, इमेज की प्रॉपर्टी पहले तो ये होगी कि ये आपके टू एफ वन से दूर बनेगी। दूसरी प्रॉपर्टी ये है कि ये जो हमारी इमेज है वो बिल्कुल सीधी बनेगी। तीसरी प्रॉपर्टी इसकी ये है कि वस्तु से ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी बनेगी। और आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो हमारी इमेज है वो होगी वर्चुअल। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और यहाँ से आपको एक चीज़ ये पता चली होगी, थोड़ा सा बैक करते हैं, एक चीज़ आपको यहाँ से ये पता चली होगी कि जब हम लोग उत्तल लेंस की बात करते हैं तो उत्तल लेंस में आपकी वस्तु चाहे टू एफ वन के परे हो, टू एफ वन के ऊपर हो, टू एफ वन या एफ वन के बीच में हो या फिर एफ वन पर हो, सभी कंडीशन में जो हमारी इमेज थी वो बन रही थी रियल। लेकिन ये हमारा एक ऐसा केस हुआ है कि जब हमारी जो इमेज है वो ना केवल रियल, वो ना केवल वर्चुअल बनी है बल्कि सीधी भी बनी है। तो ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि उत्तल लेंस में सिर्फ एक ही ऐसा केस होता है कि जब हमारी इमेज वर्चुअल और आपकी सीधी इमेज बनती है। तो चलिए, ये हमने पांच जो कंडीशन है आपके उत्तल लेंस के लिए उसको यहाँ पर समझ लिया है। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में नहीं आया है तो एक दो बार इसको रिवाइंड करके आप लोग देख सकते हैं। अब बात करते हैं अवतल लेंस यानी कि concave लेंस के द्वारा जो इमेज का निर्माण किया जाता है। तो आइए इसके लिए भी हम लोग रूल पहले समझते हैं। देखिए, पहला रूल तो आपका वही है कि अगर कोई किरण हमारी मुख्य अक्ष के पैरेलल जाएगी यानी कि इसके समानांतर जाएगी तो रिफ्रैक्शन के बाद में ये आपकी डाइवर्ज करेगी। आपको पहले भी मैंने बताया था कि जो हमारा अवतल लेंस होता है ये आपका डाइवर्ज करता है किरणों को, तो ये आपकी डाइवर्ज करेगी, लेकिन हमें ऐसा प्रतीत होगा कि ये आपकी जो किरण है वो F2 पर आ रही है, यानी कि F2 से होकर के ये किरण आ रही है। उसके बाद में जब हम लोग यहाँ पर दूसरी कंडीशन की बात करते हैं तो रूल आपका सेकंड कहता है कि ऑप्टिकल सेंटर से अगर कोई हमारी रे जाएगी तो ये आपके रिफ्रैक्शन के बाद सीधी निकल जाएगी। तो चाहे कॉन्वेक्स लेंस की हम लोग बात करें या फिर हम लोग concave लेंस की बात करें, दोनों ही स्थिति में जो हमारी ऑप्टिकल सेंटर से रे जाती है वह आपकी हमेशा ही सीधी निकल जाती है।
फिर हम लोग रूल नंबर थर्ड की बात करेंगे। तो रूल थर्ड ये कहता है कि अगर हमारी कोई किरण फोकस की ओर आगे बढ़ती है तो ये आपके रिफ्रैक्शन के बाद में प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल चली जाती है। कहाँ पर? प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल चली जाती है, लेकिन ऐसा प्रतीत होता है कि ये किरण हमारे F1 की तरफ जाएगी। तो बस आपको ये तीनों रूल याद रखने हैं कि अगर कोई किरण प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाती है तो ऐसा प्रतीत होता है ये F2 से आ रही है। उसके बाद में आपको ये ध्यान रखना है ऑप्टिकल सेंटर वाली सीधी चली जाएगी और पहले रूल का ही अपोजिट रूल थर्ड है, यानी कि अगर कोई किरण हमारी प्रिंसिपल, अ, जो हमारी फोकाई है उसकी तरफ हम लोग आगे बढ़ाते हैं तो ये जो आपकी किरण है वो रिफ्रैक्शन के बाद में प्रिंसिपल एक्सिस के बिल्कुल पैरेलल आगे बढ़ेगी। अब आइए इसके लिए भी हम लोग थोड़ा सा समझते हैं कि किस प्रकार से इमेज का निर्माण होगा। तो पहले हम लोग क्या करेंगे कि जो हमारी वस्तु है उसको हम लोग टू एफ टू के परे रखेंगे। कहाँ पर? टू एफ टू के रखेंगे परे, यानी कि ये जो हमारे लल्लू भैया थे अब की बार इनको यहाँ पर खड़ा किया गया है। आइए देखते हैं कि लल्लू भैया की इमेज कैसी बनेगी। तो यहाँ से एक हमारी जो रे ऑफ लाइट है कुछ इस प्रकार से आगे बढ़ेगी। उसके बाद में रिफ्रैक्शन के बाद में ये आपकी डाइवर्ज करेगी कुछ इस प्रकार से, लेकिन अगर इस लाइन को हम लोग पीछे की ओर बढ़ाएंगे तो ये आपके F2 पर आकर के मिलेगी। उसके बाद में दूसरी कंडीशन ये कहती है कि अगर कोई हमारी ray of light optical centre पर गिरती है तो ये आपकी सीधे निकल जाएगी। अब यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि ये जो हमारे लल्लू भैया हैं इनकी इमेज बन रही है कहाँ पर, F2 और O के बीच में, और इनकी ये जो इमेज है वो बहुत ज़्यादा छोटी हो गई है। तो वैसे इनकी इमेज बहुत ज़्यादा अच्छी वैसे भी नहीं थी, लेकिन यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि इनकी इमेज हो गई है बहुत ज़्यादा छोटी। कंडीशन आपको ये ध्यान रखना है कि जब हमारे रियल लाइन के इंटरसेक्शन से कोई इमेज बनता है तो उसे हम लोग कहते हैं रियल। अगर आपके दो वर्चुअल लाइन के इंटरसेक्शन से बनता है तो उसे हम लोग कहते हैं वर्चुअल। अगर आपकी कोई भी ऐसी इमेज है जो कि रियल के साथ-साथ हमारे वर्चुअल लाइन के इंटरसेक्शन से बनती है तो वो भी आपकी हो जाएगी वर्चुअल इमेज। तो यहाँ पर आप क्या बताएंगे, अगर आपसे कोई पूछा जाए कि इमेज की प्रॉपर्टी क्या होगी तो आपको ध्यान रखना है ये जो हमारी इमेज है इसकी पहली प्रॉपर्टी ये है कि F2 और O के बीच में ये इमेज हमारी बनेगी। दूसरी प्रॉपर्टी क्या है कि ये जो हमारी इमेज है वो आपके वस्तु के साइज से छोटी है। किससे? जो लल्लू हैं उनकी यहाँ पर बहुत छोटी इमेज बनी है। इमेज की एक प्रॉपर्टी ये है कि जो इमेज हमारी है वो बिल्कुल सीधी बनी है, और आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो हमारी इमेज है वो आपकी बनी है सीधी।
तो आभासी इमेज होगी यानी कि वर्चुअल इमेज है, छोटा है यानी कि डिमिनिश्ड है, और आपका ये है अपराइट। तो ये होगी हमारी पहली कंडीशन। अब हम लोग क्या करेंगे, दूसरे कंडीशन में आते हैं और जो हमारे ये लल्लू भैया हैं इनको हम लेकर के आते हैं टू एफ टू पर। कहाँ पर? टू एफ टू पर लेकर के आते हैं या कहीं पर लेकर के आइए। फिर आप लोग देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से हमारी जो इमेज है वो बन रही है, यानी कि जो हमारे ये लल्लू भैया हैं इनको आप लोग चाहें खड़ा करिए two F one, two F two के परे, टू एफ टू के ऊपर लाइए, एफ टू पर लाइए या कहीं पर लाइए, इनकी जो इमेज है वो हमेशा यहीं पर बनेगी। कहाँ पर? एफ टू और ओ के बीच में बनेगी। प्रॉपर्टी हमेशा वही होगी, यानी कि ये आभासी होगी, ये आपकी छोटी होगी, सीधा होगा और एफ टू और ओ के बीच में बनेगा। तो ध्यान रखिएगा, कई बार आपकी परीक्षाओं में यह प्रश्न पूछा जाता है कि हमारा ऐसा कौन सा लेंस है जिसके द्वारा बनाई जाने वाली जो इमेज है वो आपकी हमेशा ही होती है वर्चुअल। कैसी होती है? वो इमेज आपकी हमेशा वर्चुअल होती है। तो अब आप लोग आसानी से बता सकते हैं कि अगर कोई अवतल लेंस है तो उसके द्वारा जो आपकी इमेज बनाई जाएगी वो हमेशा हो जाएगी वर्चुअल। तो इस प्रकार से जो भी हमारे इमेज का फॉर्मेशन होता है उसको हमने डिस्कस कर लिया है। कहीं पर आपको डाउट है तो आप कमेंट में बता सकते हैं। इसके बाद में जो हमारे मिरर के द्वारा इमेज बनाई जाती है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे, और उसके बाद में ग्रुप डी से जो यहाँ पर बहुत सारे प्रश्न पूछे गए थे उन सारे प्रश्नों को भी हम लोग डिस्कस करेंगे। साइंस में अगर आप लोग और किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो उसके बारे में भी आप लोग अपना सजेशन दे सकते हैं, या फिर अगर आप लोग वीडियो में कोई और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट चाहते हैं या आपके पास कोई सलाह है वीडियो को और बेहतर बनाने के लिए तो उसका भी कमेंट सेक्शन में स्वागत है। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।